माई हैं तो अब हम आये हैं बाह्दर्पूर टेपर आप टेपर जगा और रुविन के खेत है 오빠 के हम cabeza और यहां से हम टेपू कशल शृदि का रासन लेने यहीं जिए यहीं है यहां यहां पे?" लेते हैं और यह हम पे रामरीला कलब का मेदान भी आ वहाँ पे जहां यह पेड़ जैसे दिख रहा है आप अहलोगों को और यहां पर यह Social कर दो को हीम यहां पे और अभी हम भाधर पूरा एंदा है थे देखो और यहां बेने काफी बन देया है तो रेस्ट हाउस में है मरत्था जी राम राम ठीक है जी ठीक है और ये बाला रोड गया ये गया फोरेस्ट रेस्ट हाउस के लिए और ये यहां पर भी देखो ये मंदिर में जा रहे हैं वहां पर मत्था ठेकने यहां पर नैनदेवी का मंदिर है और ये वहां पर जा रहे हैं और यहां पर और भी लोग आयां काफी और यहां के ठंदी हवाई ठंदी छायां गर्मियों में तो बहुत मजाता है और भी बर्फ अड़ेगी न बर्फ बारी होगी तब तो फिर दुबारा से आएंगे हम यहां पे और यह जगह मैंने बहले भी बहुत बार दिखाई है और यहां पर आने का ना मन बार बार करता है इसलिए जो मैं बार बार लेखे आता हूं आप लोगों को यहां पर और आप लोग हर बारी एन के कोई देखते हैं मेरे पार क्योंकि एन की यह कैसा बंदा है जो मेरे साथ दो यहांपे थोड़ी सी प्रॉबलम है, अधुसी फोन नियू लग सकता है तिर डी आए जाया है अभी मास्टर सुनील भी आना था पर पोता नहीं अब उगाय भी हो गया है अब हमें मिला ही नहीं और हम क्या सी जगह प्या है ना वहां या आगे से दिखाता हूं मैं के था कुण जाओ अगे लास्ट दे इन दिखे गई नहीं अभी हम ना जाएंगे और जगह भी दिखाता हूं आप लोगों को तो यह छुट-छुटी वीडियो हैं छुट-छुटी ब्लॉग्स हैं पर जगह हैं जो है बहुत अच्छी अच्छी है क्यों आई नहीं दूर-दूर लेखे जाएंगे बस भाई एक बार चैनल आप लोग यह जो आगे-स आगे शेर करिये चैनल वीडियोंने बेटा सैंनल शेयर करने से चैनल जो ग्रोभ होगा और जब ब्हाँ होगा बाजोट भी हाता है इसक्ते दोरने तो इक अभी कंभी अध schauen हो नहीं पा रहा है Almost all the ello rt amar बारिस के टाइम में यह और ज्यादा चमकता है ना फूरा जंगल अभी थोड़ देखिए जो यह व्यू है ना बहुत अच्छा लगता है पर जब बारिस पड़ती है ना उस ताइम यह सचमी चमकते हैं यह जो यह पौदे ना विल्कुल साफ दिखते हैं चमकते मतलब ऐसा यह इतना घंगल है और देवदार का ही जंगल है तो बहुत अच्छा लगता है सचमी यह और यहां से थोड़ थोड़ धूंद है और यह जो यह दिख रहा है ना देखो आगे आपको यह चिमनी ऐसी दिख रही है तो यह है दाडला फैक्ट्री जो समींट फैक्ट्री है सम यह दो प्लांट है यहां पर लगया हुए और फिर हम जाएंगे अभी इस रास्ते से तो यह गने-गने जंगल है और गने-गने ब्रिक्स है तो इनके बीच से जो रास्ता जाता है देखिए ऐसा जैसा रास्ता है और निकला देखो लास्ट में आगे जाके तो आगे जाके कर तंग विवा तब लो कुंसे कर दुख बड़ी बुरी चीज या ना इसको गंफस जाता है बचा रहे को कभी-कभी या ना है हुए क्या गंफस हो रहा हुआ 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 कि अधा अधा तेरा हुआ है हर बार यह आप सोचेंगे गच्ची की खाते हैं यह दोने ही कठे हो गे तो मीठा हमारे को अच्छा लगता है और ठंड में यह अच्छे बी खिर ना है दान सब्सक्रेदेर अ हुआ हुआ है हुआ हुआ है में लगता है हुआ है वर फशना बढकी अच्छा झाल in here अबसे पुराणा नहीं यह पेड़ना मेरको अच्छा लगता है सच्मी यह वाला अजीब जैसा है ना बहुत पुराणा हो गात तब लग रहा हो गाया साथ यह यह आती है क्या गार्डोल काईटर गार्डोल काईटर यह कज बखेरो यह दाम गाईगा वाँ वाँ दो हम कितनी उंचाई पे आया ना और यहां से अभी हम वो देखिया आप एटीबब ना पार वहां भी दिखाएंगे आप लोगों पर रही आ रहा पता क्या खौर पड़ी है खौर समझते हैं धुंद पड़ी है मतलो खौर बोलते हैं अपनी भासा में अभी इनके बोल के हटा भी खौर पड़ी है अभी तो बोल रहा हूं मैं तो खौर बोलते हैं धुंद को कि देखिए ऐसे रास्ते होते हैं हमारे चोटे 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 और यह है कबली चूरे कबली चूरे नहीं जानते आप पर मैं बताता हूं आप लोगों को क्योंकि देखो कैसे रास्ते होते हैं हमारे और यह देखो और यह कबली चूरे इसको बोलते हम यह जो कैक्टास होता है इसको बोलते हम कबली चूरे अपनी भाशा में और यहां पे पिछले साल बहुत आग लगी थी पता नहीं किस चीज की वज़ास से लुआ फूक रहे थे ना और लुआ का मतलब होता है जो कांटे इकठे किये होते ना वो जला रहे थे उनसे क्या हुआ एक नमाग भढ़क गई और यह देखिए यह देवदार का ब्रिक्स जो है वह सूख गया है ऐसे चुट चुटे पौदे जो है वह सूख गया है जैसे यह हो गया यहां पर और ऐसे पत्तर पत्तर होते हैं हमारे आना कई जगाओं पर देखा है मैंने पत्तर नहीं होते हैं तो यहां पे न मैं वीडियो का एंड कर रहा हूँ और इसका नेक्स पार जो है वो थोड़ी सी क्लिपे और हैं वह आप लोगों के साथ शेर करूंगा नेक्स वीडियो में और आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद आप ऐसे ही मे मेरे चैनल को शेयर करते रहना ओके थैंक यू फो वाचिंग